हेलो दोस्तों, मैं हूं सुमित और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप Redmi Note 11 और Redmi Note 11 Pro Plus 5G या फिर Poco X4 Pro 5G के अंदर Android 12 का जो अपडेट है उसको आप कैसे INSTALL कर सकते हो। तो इनके अंदर जो फीचर्स है उसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी डाली हुई थी। ये अपडेट जो रोल आउट हो गया था भाई Redmi Note 11 के अंदर और Poco X4 5G के अंदर। और क्या हुआ था कि भाई ये जो डिवाइस है इनके अंदर अपडेट सारे लोगों को नहीं मिला था। तो क्या हो रहा था भाई, काफ़ी सारे लोग मुझसे कहने लगे भाई अपडेट हमें कैसे मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो Redmi Note 11 है, इस डिवाइस के अंदर मेरा Android 11 ही चल रहा है। इसके अंदर Android 12 का अपडेट मेरे को मिला था, मैंने ओल्ड रोम पे गया तो मेरा अपडेट गायब हो गया। तो इसी तरह से भाई काफ़ी सारे लोगों को जो अपडेट नहीं मिला है, तो अपडेट कैसे आप Android 12 का INSTALL कर सकते हो, आज की इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ। काफ़ी सारे कमेंट आए थे तो भाई मैं उसी लिए वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो पसंद आएगी वीडियो को लाइक करना, इस तरह की वीडियो मैं काफ़ी मेहनत से बनाता हूँ, प्लीज़ यार लाइक कर देना। और Redmi Note 11 हो या 11 Pro Plus 5G हो, Poco X4 Pro 5G हो, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना कि मैं इसी तरह की वीडियोस बनाता रहता हूँ। अब देखो गाइस, यहाँ पर मेरे पास ये वाला डिवाइस है, ये है Redmi Note 11। इस डिवाइस के अंदर मैं Android 12 INSTALL करके दिखाने वाला हूँ। और एक चीज़ मैं बता दूँ भाई, ये वाला डिवाइस हो, 11 Pro Plus 5G हो या फिर पोको का डिवाइस हो, तीनों चारों या फिर Xiaomi का कोई भी डिवाइस हो, सबका मेथड सेम है जिस तरह से मैं करके दिखाने वाला हूँ। कंफ्यूज मत होना, ये मत सोचना कि भाई मैंने Redmi Note 11 में करके दिखाया तो जो Redmi Note 11 Pro Plus 5G इसके अंदर नहीं होगा या फिर पोको डिवाइस के अंदर नहीं होगा। होगा बस क्या है कि इस वीडियो को पूरा वॉच करते रहो, जो जो मैं बताने वाला वो वो सिंपल आपको फॉलो करना है। बस जो फाइल होगी वो आपके डिवाइस के लिए अलग अलग होगी, कैसे डाउनलोड करना वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। ये देख सकते हो मेरे डिवाइस है ये Redmi Note 11 Pro Plus 5G, इसके अंदर Android 12 का अपडेट मैंने इसी मेथड से INSTALL किया है, क्योंकि भाई देखो ऑफिशियल अपडेट आ नहीं रहा था। तो भाई क्या था फिर मैंने अब भाई मेरे को चुल मची थी, भाई अपडेट लाना था, वीडियो बनानी थी, तो मैंने अपडेट INSTALL कर लिया। तो अब देखो अब करना क्या है, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। और ये है Redmi Note 11, इसके अंदर करके दिखाने वाला हूँ। बाकी सारे ही डिवाइस के अंदर आपको सेम मेथड फॉलो करना है। तो देखो गाइस, इसके लिए सबसे पहले आपके डिवाइस का भाई बूट लोडर अनलॉक होना चाहिए। भाई ये चीज़ थोड़ी सी दिक्कत वाली है कि बूट लोडर अनलॉक होगा तभी आपका डिवाइस में जो Android 12 का अपडेट है वो INSTALL होगा। तो बूट लोडर अनलॉक करने के लिए भाई मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा how to unlock boot loader, उसका वीडियो का आप देख लेना। बूट लोडर अनलॉक कर लेना, आपके पास पोको का डिवाइस हो, Redmi Note 11 हो या 11 Pro Plus 5G हो। बूट लोडर अनलॉक करने के बाद इसका Fastboot rom आ चुका है, Redmi Note 11 का भी आ चुका है, इसका भी आ चुका है, 11 Pro Plus 5G का भी आ चुका है और Poco X4 Pro 5G का भी आ चुका है। दोनों का तीनों डिवाइस का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, Android 12 का वो जाके आपको डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद अब आपको जो भी काम है वो आपका लैपटॉप पीसी का, तो उसमें क्या करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर हम आ चुके हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे। अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ आपको करना क्या है। देखो गाइस, यहाँ पर आपको ये दो फाइल देखने मिल रही होगी, एक है एम आई फ्लैश टूल, दूसरा है यहाँ पर मेरा फाइल। ये है Redmi Note 11 का।
डिस्क्रिप्शन में Redmi Note 11 का फाइल मिलेगा, Redmi Note 11 Pro Plus 5G और Poco X4 Pro 5G का मिलेगा। तो Note 11 का अलग फाइल है और Redmi Note 11 Pro Plus 5G और Poco का जो डिवाइस है X4 Pro 5G, उन दोनों का फाइल सेम है। तो घबराना मत, डाउनलोड कर लेना। ये वाला चार पाँच जी बी का फाइल होगा। डाउनलोड करने के बाद ये कुछ इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हो, ये विनार से मैं एक्सट्रैक्ट कर रहा हूँ, एक्सट्रैक्ट टू, तो मैंने ऑलरेडी किया हुआ है, टाइम बचाने के लिए। ये देख सकते हो यहाँ पर मैंने किया हुआ है, इसके अंदर कुछ इस तरह से फाइल बन के आ जाएगी। तो इसका मतलब आपने सही वाली फाइल डाउनलोड करी है। उसके बाद ये होता है यहाँ पर फ्लैश टूल, इसको भी आपको एक्सट्रैक्ट करना है, कुछ इस तरह से ये बन के आ जाएगा। और देखना गाइस यहाँ पर ना एक लॉग नाम का फोल्डर नहीं है, तो सिंपल न्यू पे क्लिक करना, यहाँ पर फोल्डर पे क्लिक करना और यहाँ पर एल ओ जी करके एक फोल्डर बना लेना, क्योंकि आपके जो आप फ्लैश वगैरह करो उसमें एरर ना आए, ये इसलिए है। अब सिंपल अब आपको करना कुछ नहीं, यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना, स्क्रॉल डाउन के बाद यहाँ पर जैसे Xiaomi flash देखने को मिलेगा, इसमें जाना है, यस पे क्लिक करना है आपको। यस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर तुरंत ही ये आपका ओपन हो जाएगा और आपने ड्राइवर्स वगैरह पहले से इंस्टॉल कर रखे होंगे। अब सेलेक्ट वाला टाइप है, इस पर सेलेक्ट करो, जहाँ पर भी आपने फाइल रखी हुई है वो करो। मैं तो आपको रिकमेंड करूँगा आपका डेस्कटॉप है वहाँ पर फाइल डालना, क्योंकि भाई देखो मेरे जो पीसी है इसके अंदर ज़्यादा फाइल वगैरह नहीं है, तो मैंने भाई उसके अंदर रखा हुआ, फाइल्स के अंदर रखा हुआ। तो दिस पीसी ये रहा, यहाँ पर दिस पीसी में जाने के बाद ये रहा मेरा न्यू वॉल्यूम, यहाँ पर मैंने ए ट्वेल्व के नाम से बनाया हुआ है और ये रहा मेरा यहाँ पर फाइल। तो आप देख सकते हो ये इमेज नाम से मिलेगा, इमेज के ऊपर वाली फाइल सेलेक्ट करनी है। ये देख सकते हो ये वाला नाम और ये वाला नाम दोनों सेम सेम है, तो इसमें कंफ्यूज मत होना। इमेज लिखा हुआ है, इमेज के ऊपर वाला इमेज कहाँ से खुलेगी, इसको जैसे आप खोलोगे ये इमेज आ जाएगा, इसके ऊपर वाली फाइल सेलेक्ट करनी है तभी आपका फ्लैश होगा, अदरवाइज नहीं होगा। इसको सेलेक्ट करने के बाद ओके कर देना। ओके करने के बाद देखो नीचे तीन ऑप्शन दिए गए, एक है क्लीन और एक है सेव डेटा और तीसरा क्लीन एंड लॉक। तो क्लीन एंड लॉक में ये होगा कि आपका जो डेटा है वो सारा डिलीट हो जाएगा और आपका बूट लोडर जो वो लॉक हो जाएगा। तो मेरी मानो तो आप ये भी कर सकते हो जैसे कि आपके डिवाइस में कोई दिक्कत ना आए, बट मैं तो हमेशा ये करता हूँ क्लीन, यानी कि सारा डेटा डिलीट हो जाएगा और मेरा बूट लोडर लॉक ही रहेगा, अनलॉक रहेगा, लॉक नहीं होगा, ठीक है। और ये होता है डेटा सेव करने के लिए, डेटा सेव मत करना, इसे डिवाइस में दिक्कत आ जाती है, ये बिल्कुल भी सेलेक्ट मत करना, या तो आप ये सेलेक्ट कर लो या तो आप ये वाला सेलेक्ट कर लो। मेरी मानो तो ये कर लो, मैं हमेशा यही करता हूँ, बूट लोडर भी अनलॉक रहेगा, कोई दिक्कत आती है फिर से आप रोम को फ्लैश कर सकते हो। अब सिंपल अब आपको करना कुछ नहीं, जो आपका फ़ोन है देख सकते हो ये रहा हमारा यहाँ पर फ़ोन, इसको हमें करना है स्विच ऑफ। देख सकते हो यहाँ पर हमने किया इसको स्विच ऑफ। स्विच ऑफ करने के बाद आपको वॉल्यूम डाउन और पावर बटन को दबा कर रखना, इससे क्या होगा हमारा जो फ़ोन है फास्टबूट मोड में चला जाएगा। देख सकते हो अभी यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ हमारा फ़ोन फास्टबूट मोड में जाने ही वाला है। तो यहाँ पर हमने दबा के रखा और यहाँ पर हमारा फास्टबूट मोड आ चुका है। तो आपको दिखाई दे रहा होगा हल्का हल्का फास्टबूट मोड लिखा हुआ। सिंपल अब हम इसे करते हैं कनेक्ट और हमारे डिवाइस जो हमारा यहाँ पर शो करने लग जाएगा। अब रिफ्रेश पर जैसे मैं क्लिक करूँगा यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा डिवाइस जो आ चुका है। अगर यहाँ पर आपका डिवाइस नहीं आता तो इसका मतलब जो आपके ड्राइवर्स वगैरह है वो आपने अच्छी तरीके से इंस्टॉल नहीं किए। ड्राइवर्स का भी लिंक दे दूंगा, वो भी जाके आप इंस्टॉल कर सकते हो। रिफ्रेश पे एक और बार क्लिक करना और रिफ्रेश पे क्लिक करने के बाद ये देख सकते हो यहाँ पर क्लीन ऑल है और यहाँ पर सिंपल फ्लैश पे क्लिक कर देना है।
यहाँ पर आपका तुरंत ही फ्लैशिंग जो है स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पर कोई भी एरर वगैरह आता है तो आपकी जो फाइल है वो करेक्ट है या फिर आपने फाइल सही वाली डाउनलोड नहीं की, डिस्क्रिप्शन से ही डाउनलोड करना जो भी मैं फाइल दूंगा वही। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये ANDROID 12 वाला फाइल है 13.0.1.0 जो कि Redmi Note 11 का है। यही सेम चीज़ Redmi Note 11 Pro Plus 5G में वर्क करेगा और Poco X4 Pro 5G जो उसके अंदर भी वर्क करेगा। बस फाइल जो है अलग अलग डिवाइस के लिए और मेथड जो बिल्कुल सेम है। बूट लोडर अनलॉक करना, ये वाला फाइल जो ये फ्लैश कर देना और आपके डिवाइस में ANDROID 12 आ जाएगा। अब इस प्रोसेस को हम कंप्लीट होने देते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ हमारे डिवाइस में हुआ क्या है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे जो यहाँ पर लैपटॉप है इसके अंदर लिखा चुका है flash is not done error और यहाँ पर हमारा जो डिवाइस है ये हमारा यहाँ पर रिबूट हो चुका है। तो घबराने वाली कोई बात नहीं है, आपका भी सेम ऐसे ही दिखाएगा, लेकिन आपका डिवाइस रिबूट हो जाएगा। ये फ्लैश इज़ नॉट डन और एरर इसलिए आया क्योंकि हमने बूट लोडर को अनलॉक ही रहने दिया। अगर हम लॉक पे क्लिक करते तो फ्लैश डन लिखा आता और कोई भी एरर नहीं आता। तो एरर इसलिए आता क्योंकि हमने जो भाई बूट लोडर है उसको अनलॉक ही छोड़ दिया। तो ये चीज़ जो भाई इसको आप स्किप कर देना, कोई दिक्कत नहीं है, उससे कुछ भी दिक्कत नहीं है, बस आपका डिवाइस रिबूट होना चाहिए। तो मेरा डिवाइस रिबूट हो चुका है। अब इसको हम ओपन होने देते हैं, सेटअप वाले पेज पे आने देते हैं और लैपटॉप पीसी का काम खत्म हो चुका है, आप इसको साइड में रख सकते हो। तो हम थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं हमारे डिवाइस की आंखें चालू होने तक का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा डिवाइस जो चालू हो चुका है। अब इसका क्या है भाई, हमें सेटअप कंप्लीट करना है। सेटअप कंप्लीट करते के साथ ही आपको ANDROID 12 जो है वो मैं आपको दिखा दूंगा। तो यहाँ पर देख सकते हो गाइस हमारा सेटअप जो कंप्लीट हो चुका है। हम सेटिंग में जाता हूँ, अबाउट में हम चले जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो क्या लिखा हुआ आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर थोड़ी सी ब्राइटनेस हम इसकी कम कर ले, ऑटो ब्राइटनेस है क्योंकि सही से आपको दिखाई दे दे इसलिए, तो कुछ ज़्यादा ही कम होगी भाई। तो यहाँ पर आप देखो तो भाई क्या ही सीन है भाई, कभी ज़्यादा हो रहा कम हो रहा है। देखो Redmi Note 11 है, 13.0.1.0 है, ANDROID 12 वर्जन देखने को आपको मिल जाता है। ये देख सकते हो यहाँ पर टैप किया और यहाँ पर हम चले जाते हैं और ये देख सकते हो ANDROID 12 आपके डिवाइस में इंस्टॉल हो चुका है। और यहाँ पर आप एक चीज़ और देख लो भाई, जो वर्जन है यहाँ पर S G C I N, I N का मतलब होता है इंडिया, ग्लोबल के रोम में होता है एम आई, ठीक है। अब ग्लोबल में एक अपडेट आया है एम आई वाला, यानी कि ANDROID 12 के साथ आया है, तो वो अपडेट इसके अंदर भी आएगा। उन लोगों के लिए भी हो सकता है जो ANDROID 11 पे उनको भी मिले, और जो 13.0.1.0 पे जो ANDROID 12 है उनके लिए भी ये अपडेट आएगा। तो इसके बाद आपको सारे ही अपडेट्स देखने को मिलने वाले हैं, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगी। बस एक बात याद रखना भाई, जो आपका डेटा है वो सारा डिलीट हो जाएगा ANDROID 12 के अपडेट इंस्टॉल करने के लिए, क्योंकि हमने भाई अलग तरीके से किया हुआ है, ऑफिशियल अपडेट में कुछ भी डेटा जो डिलीट नहीं होता। तो Redmi Note 11 Pro Plus 5G के अंदर भी इसी मेथड से आप ANDROID 12 इंस्टॉल कर सकते हो, जिस तरह से मैंने आपको बताया, क्योंकि सेम मैंने इसी मेथड से किया, बस जो फाइल है वो अलग थी, बाकी सेम यही मेथड था, बूट लोडर अनलॉक करना और आपके डिवाइस में ANDROID 12 का अपडेट जो वो इंस्टॉल हो जाएगा।
और देख सकते हैं ये रहे यहाँ पर मेरे दोनों डिवाइस के अंदर ANDROID 12 जो मैंने INSTALL कर लिया है। तो आप बताना आप करना चाहोगे नहीं करना चाहोगे, मैंने तो बता दिया आपको किस तरह से करना, वरना आप वेट करो जब तक अपडेट नहीं आया था। वेट करते करते काफ़ी टाइम हो चुका है, बाकी आपकी मर्जी भाई, वेट करना तो करो। इस तरह से मेथड से INSTALL करना INSTALL करो। बाकी वीडियो बताना वीडियो कैसे लगी, बाकी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कोई दिक्कत होती है। बाकी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।